हेलो एवरीवन, राधे राधे। और कहीं कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और माँ भगवती आप सभी की मनोकामना पूर्ण करे। इसी के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज हम चर्चा करेंगे सूर्य ग्रहण पे साल 2021 का जो आखिरी सूर्य ग्रहण है वो कब पड़ने वाला है, तारीख और इसका जो प्रभाव है वो भी देखेंगे। तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि इससे पहले 19 नवंबर को 2021 को आखिरी चंद्र ग्रहण पड़ा था और अब इसके बाद दूसरा और अंतिम सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। चंद्र ग्रहण के 15 दिन के अंतर में ये सूर्य ग्रहण लग रहा है, इसलिए इसका सूतक काल मायने नहीं रखता है, मान्य नहीं है। साल का अंतिम सूर्य ग्रहण शनिवार के दिन 4 दिसंबर 2021 को लगने जा रहा है और सूर्य ग्रहण जो शुरू हो रहा है ना वो दस बज के उनसाठ मिनट पर शुरू हो जाएगा और साथ में जो सूतक काल है वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि मायने नहीं रखता है, मान्य नहीं है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि जो ग्रहण पड़ते हैं ना वो अशुभ घटनाओं में गिनती होती है इनकी, इसी वजह से इस समय जो भी शुभ कार्य है ना वो सब कुछ वर्जित माने जाते हैं। पूजा पाठ कुछ भी मान्य नहीं रहती है, इस वजह से इस समय कुछ भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं, क्योंकि मान्यता है कि इस समय जब सूर्य ग्रहण पड़ता है इस समय सूर्य पीड़ित हो जाते हैं, इसकी वजह से उनकी जो शुद्धता है ना वो कम हो जाती है और यही कारण है कि इस समय कुछ भी शुभ कार्य वर्जित माना गया है। अब मैं आपको साल के आखिरी सूर्य ग्रहण के प्रभाव के बारे में बताती हूँ। जैसे कि आपको मैंने बताया है कि 4 दिसंबर के दिन शनिवार के दिन आखिरी सूर्य ग्रहण पड़ रहा है और जो सूर्य ग्रहण का जो शुरू होने का समय है वो चार दस बज के उनसाठ मिनट से और तीन बजकर सात मिनट तक ये समाप्त हो जाएगा। तो सूर्य ग्रहण के प्रभाव की बात करें तो इसका जो प्रभाव है बहुत ही आंशिक रूप से होगा। अब छाया होने के कारण सूतक काल भी इसमें मायने नहीं रख रहा है, मतलब मान्य नहीं है। और जो साल का अंतिम चंद्र ग्रहण वो 19 नवंबर को लगा था, तो 15 दिन के अंतर में ये दूसरा सूर्य ग्रहण पड़ रहा है। तो ज्योतिष में इतना कम समय में जो ग्रहण पड़ रहा है इसकी वजह से इसे अशुभ माना गया है, बाकी इतना ज़्यादा इसका प्रभाव नहीं है। लेकिन फिर भी ग्रहण पड़ते समय जो हम बातों का ध्यान रखते हैं कि जैसे कि गर्भवती महिलाओं को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये सब मैं आगे आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बीमार लोगों को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, सब चीज़ों के साथ में आगे मैं आपके लिए एक वीडियो और लेके आऊँगी। तो आज का ये जो वीडियो वो कैसा लगा आप लोग को मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ नई जानकारियों के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे।